दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक बारी फिर। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों अगर आप भी यूज़ करते हैं डाइकिन का एसी और उसके एसी के रिमोट फंक्शंस को लेकर कंफ्यूज रहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको Daikin AC remote के जो बटन्स होते हैं, हर बटन का क्या मतलब होता है, कैसे उसको यूज़ होता है, वो सारा का सारा आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करके बताऊंगा, जिससे कि आप भी जब अपने एसी को यूज़ करें तो आपको पता रहे कि किस बटन का क्या मतलब होता है। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले बात करें अगर रिमोट के एक्सटर्नल लेआउट के, तो रिमोट कुछ इस तरीके से देखने में लगता है। तो पीछे की तरफ से अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे आपको बैटरीज मिल जाती है अंदर। इसको जब आप इस तरीके से बाहर खींचेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे अंदर की तरफ यहाँ पे आपको बैटरीज मिल जाती है। रिमोट को यूज़ करने से पहले उसका बेसिक लेआउट आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पर क्या चीज़ होती है। तो यहाँ पे आप अपनी बैटरीज वगैरह डाल सकते हैं। इस तरफ आप देखेंगे तो सामने की तरफ यहाँ पे आपको स्क्रीन मिल जाती है। इस स्क्रीन में आप जो भी इन बटन्स के थ्रू ऑपरेशन करेंगे वो सारा का सारा इस स्क्रीन के अंदर डिस्प्ले होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले वन बाय वन मैं सारे के सारे बटन्स को एक्सप्लेन करते हुए चलता हूँ। सबसे पहला बटन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो वो ऑन ऑफ का बटन होता है। ऑन ऑफ का बटन सिंपली इसका मतलब यही होता है कि जब आपको एसी को ऑन करना हो तो आप ऑन का बटन प्रेस कर सकते हैं, जब आपको ऑफ करना हो तो दोबारा इसी बटन को प्रेस करके आप एसी को ऑफ कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन की अगर मैं बात करूं तो वो है पावर चिल का बटन। पावर चिल का बटन क्या होता है, कई बार ऐसी सिचुएशन होती है कि जब हम बाहर से एकदम रूम में आते हैं तो काफ़ी गर्मी होती है और हम चाहते हैं कि रूम एकदम से ठंडा हो जाए, तो उस केस में आप पावर चिल बटन को यूज़ कर सकते हैं। पावर चिल बटन के केस में होता क्या है, जब भी हम इस बटन को प्रेस करते हैं तो जो इसकी फैन स्पीड होती है मैक्सिमम हो जाती है, कूलिंग की जो टेम्परेचर होता है बिल्कुल लोएस्ट हो जाता है, यानी कि कमरा एकदम से ठंडा हो जाता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ये भी ध्यान रखने वाली है कि जैसे ही अगर आप फैन की स्पीड को छेड़ेंगे, यानी कि उसको कम या ज़्यादा करेंगे, तो पावर चिल मोड जो होता है अपने आप ही डीएक्टिवेट हो जाता है। तो जब भी आपको कमरा बाहर से आके एकदम ठंडा करना है तो आप इस मोड को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन की अगर मैं बात करूँ वो है मोड का बटन। मोड के बटन में क्या होता है कि एसी के जितने भी मोड्स होते हैं वो सारे के सारे इसी बटन के थ्रू ऑपरेट होते हैं। एसी में जो मोड्स होते हैं वो कूल मोड होता है, आपका एयर सर्कुलेशन या फैन मोड जिसको आप कहते हैं, ऑटो मोड होता है, और इसके साथ साथ आपको मिलता है ड्राई मोड। तो ये कैसे काम करते हैं ये भी एक बारी साथ के साथ मैं आपको दिखाता चलता हूँ। सबसे पहला मोड जो यहाँ पे सिलेक्ट हो रखा है, अगर मैं आपको यहाँ पे पास ला के दिखाऊँ स्क्रीन को तो यहाँ पे आप देखेंगे एक स्नोफ्लेक का आइकन बना हुआ है, इसे आप कहते हैं कूल मोड। कूल मोड को आप समर्स में यूज़ कर सकते हैं अपने रूम को ठंडा करने के लिए, और इसके अंदर आप टेम्परेचर को भी सेट कर सकते हैं और फैन की स्पीड को भी चेंज कर सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे अगर मैं टेम्परेचर को अप डाउन करना चाह रहा हूँ तो इस मोड के अंदर मैं वो कर पा रहा हूँ। इसके अलावा फैन की स्पीड को भी मैं कम या ज़्यादा इस मोड के अंदर कर पा रहा हूँ। कूल मोड के बाद अगर नेक्स्ट मोड की मैं बात करूँ तो वो है फैन मोड। फैन मोड में क्या होता है कि आपका एसी जो है वो एक फैन की तरह काम करता है, ना वो कूल करता है, सिर्फ एक फैन जैसे काम करता है। फैन मोड में अगर मैं सिंबल की बात करूँ तो रिमोट पर आपको कुछ इस तरीके का जो सिंबल है वो देखने को मिल जाता है। अगर अब फैन मोड के बाद नेक्स्ट मोड की बात करूँ तो यहाँ पे जब मैं प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे आपको मिल जाता है ड्राई मोड। ड्राई मोड को आप रेनी सीजन में यूज़ कर सकते हैं अपने रूम की ह्यूमिडिटी को कम करने के लिए। इसमें एसी जो होता है वो कूलिंग तो नहीं करता, लेकिन एक डीह्यूमिडिफायर की तरह काम करता है, और इसका जो सिंबल होता है वो कुछ इस तरीके का सिंबल आपको रिमोट के ऊपर देखने को मिल जाता है। तो ये सारे के सारे मोड के ऑप्शंस आपको इस मोड के बटन के थ्रू आप ऑपरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन की तरफ आप चलते हैं तो यहाँ पे आपको टेम्परेचर का बटन मिल जाता है। टेम्परेचर को अप एंड डाउन करने का बटन आपको मिल जाता है। तो कुछ इस तरीके से आप टेम्परेचर को इस बटन की मदद से अप एंड डाउन कर सकते हैं, जितनी कूलिंग आपको चाहिए होती है उसके अकॉर्डिंगली।
नेक्स्ट बटन की बात अगर मैं करूँ तो यहाँ पे आपको फैन का बटन मिल जाता है। फैन के बटन से आप फैन की जो स्पीड है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो सबसे पहला मोड जो आपको इसके अंदर मिल जाता है फैन की स्पीड को एडजस्ट करने का, वो मिल जाता है ऑटो मोड। ऑटो मोड के अंदर जो एसी होता है अपने आप ही फैन की स्पीड को एडजस्ट करता है। इसके साथ साथ अगर इसको एक बारी मैं दोबारा प्रेस करूँ तो यहाँ पे लोएस्ट फैन की स्पीड का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसके बाद दोबारा एक बारी मैं इसको प्रेस करूँगा तो यहाँ पे आप देखेंगे कि फैन की स्पीड को मीडियम रखने का ऑप्शन आपको मिल जाता है और अगर हाईएस्ट पे रखना है तो एक बारी आप दोबारा यहाँ पे प्रेस कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से फैन की स्पीड को आप इस बटन की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन जो आपको मिल जाता है वो आपको स्विंग का बटन मिल जाता है। स्विंग की बटन की मदद से आप जो एसी के फ्लैप्स होते हैं उनकी डायरेक्शन को सेट कर सकते हैं। जिस डायरेक्शन में आप हवा का फ्लो चाहते हैं उस डायरेक्शन में इस स्विंग बटन की मदद से आप उनको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे जब भी मैं इस बटन को प्रेस करता हूँ तो किस तरीके से यहाँ पे आइकन जो है वो दिखता है स्विंग का। तो कुछ इस तरीके से आप स्विंग बटन को यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन की अगर मैं बात करूँ तो आपको इकोनो बटन मिल जाता है। इस बटन की मदद से आप एसी को पूरा का पूरा कंट्रोल दे देते हैं कि वो कितनी कूलिंग रखे, कितनी फैन स्पीड रखे। तो अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी को सेव करना चाहते हैं, बिजली की बचत करना चाहते हैं, तो इस टाइम पर आप इस बटन को यूज़ कर सकते हैं। इस बटन की मदद से आप एसी को कंट्रोल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट बटन की अगर मैं बात करूं तो आपको गुड स्लीप बटन मिल जाता है। इस बटन में क्या होता है कि आप किसी भी मोड पर जा सकते हैं एसी के और उस पर जाकर आप अपना डिजायर्ड टेम्परेचर को सेट कर लीजिए कि जो भी आपने डिजायर्ड टेम्परेचर अपने एसी में सेट किया हुआ है, पहले आधे घंटे में वो टेम्परेचर 0.5 डिग्री से बढ़ जाता है, अगले आधे घंटे में वो अगेन 0.5 डिग्री से बढ़ जाता है और उसके बाद आने वाले जितने भी घंटे होते हैं जो टेम्परेचर है अपने आप 1 डिग्री बढ़ता रहता है। तो इस केस में होता क्या है, इसका यूज़ क्या होता है कि कई बार क्या होता है जब हम रात को सो जाते हैं और बाहर का जो मौसम होता है ठंडा हो जाता है, तो उस केस में बाहर के जो मौसम है उसके अकॉर्डिंगली कूलिंग को एडजस्ट करने के लिए कि अंदर कमरा बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो जाए, आप गुड स्लीप मोड का यूज़ कर सकते हैं। तो ना सिर्फ इस गुड स्लीप बटन से आप रूम को बहुत ज़्यादा ठंडा होने से बचा सकते हैं रात में जैसे जैसे बाहर का टेम्परेचर गिरता है, बल्कि इससे एनर्जी भी काफ़ी ज़्यादा सेव होती है। तो इस बटन को भी आप यूज़ कर सकते हैं जब आप रात को एक प्लेजेंट नींद चाहते हैं। तो इसके साथ साथ एक इन्फॉर्मेशन और मैं आपको दे देना चाहता हूँ कि जो भी डाइकिन का एसी यूज़ करते हैं तो बहुत सारे डाइकिन के एसी रिमोट्स हैं उसके अंदर जो बैकलाइट की फैसिलिटी नहीं होती है, यानी कि रात को जब भी आप एसी को यूज़ करते हैं तो आपको अपने रूम की लाइट जलाकर ही देखना पड़ेगा कि टेम्परेचर कितना सेट है या फैन स्पीड कितनी सेट है। इसमें कोई भी बैकलाइट का ऑप्शन आपको स्क्रीन के अंदर नहीं मिलता है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो एसी के रिमोट फंक्शंस को लेकर। अगर आपके मन में अभी भी डाइकिन के एसी रिमोट फंक्शंस को लेकर कोई सवाल है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन पर जाकर मेरे से पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।